सो candlestick patterns के अंदर एक पैटर्न बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है समझना, जिसे हम बोलते हैं doji. अब doji क्या होती है, कितने तरीके की होती है, क्या-क्या नाम होते हैं, क्या काम करती है, कब काम करती है, बहुत सारे सवाल हो सकते हैं आपको doji को लेकर। पर इस वीडियो के अंदर आपको doji के ऊपर कंप्लीट एक्सप्लेनेशन मिलने वाली है। आप समझने वाले हो कि अगर आप चार्ट पर doji पैटर्न को देखते हो तो आप उसे एक्यूरेटली आइडेंटिफाई कर पाएंगे, कब वो काम करेगी और किस डायरेक्शन में वो चार्ट को लेकर जा सकती है, प्राइस को लेकर जा सकती है, ये आप समझ पाएंगे।
Right sir.
सो, सबसे पहले समझते हैं कि doji होती क्या है, ठीक है।
Sure sir.
उसके लिए मैं बोर्ड पे लेकर चलूंगा और आपको समझाऊंगा। तो अब हम आ गए हैं स्क्रीन पर और हम समझते हैं कि doji होती क्या है, दिखती कैसे है। आपको बहुत सारी कैंडल्स दिखती हैं, आपको समझ आता है कि भाई कैंडल जो बनती है कुछ इस तरीके की कैंडल होती है जिसके अंदर आपके पास बॉडी होती है और आपके पास शेडो या विक होती है। बट एक और कैंडल होती है जिसके अंदर बॉडी ही नहीं होती, जो कि कुछ इस तरीके से दिखती है, एक प्लस के साइन जैसी।
Right sir.
ये जो प्लस का साइन है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि प्राइस ऊपर गया, प्राइस नीचे गया, बट जहां पर ओपनिंग थी वहीं पर क्लोजिंग आ गई है। तो doji का मतलब, अगर doji एक जापानीज नाम है, candlestick सारे जापानीज हैं, तो doji का मतलब होता है द सेम थिंग।
Right.
मतलब यहां पर एक मार्केट में एक इनडिसीजन था। Doji दिखाती है बायर और एक सेलर की फाइट कि कुछ भी नहीं हुआ है, प्राइस वहीं का वहीं है, तो it is the same thing.
Right sir.
इसका नाम doji रख दिया इन्होंने। आपको क्या समझना है वो इंपॉर्टेंट है। आपको समझना है कि जब भी doji बनती है, this is a powerful candlestick pattern. ये एक इंपॉर्टेंट और पावरफुल candlestick pattern है। अब ये अलग-अलग तरीके से दिख सकती है, उसे हम समझते हैं। एक तो हमारे को सिंपली समझ आ गया कि एक सिंपली प्लस बन जाएगा जिसके अंदर हमें ऊपर और नीचे शेडो दिखेगी और बॉडी नहीं होगी।
Right sir. Right sir.
अब इसी तरीके से इसे देखिए, अगर मैं कुछ ऐसा बना दूं, एक यहां पर आपने देखा कि एक doji है जिसके अंदर ऊपर और नीचे प्राइस गया, बट बहुत ज्यादा ऊपर नीचे नहीं गया, बट प्राइस वहीं पर आके क्लोज हो गया, बॉडी बिल्कुल ना के बराबर है।
Right sir.
अब यहां पर अगर आप देखते हो तो आप देखते हो प्राइस ऊपर भी गया, काफी ऊपर तक गया, प्राइस काफी नीचे तक भी गया, बट जहां पर ओपनिंग थी ऑलमोस्ट वहीं पर क्लोजिंग आ गई। तो अगर कुछ ऐसा होता है तो ये भी doji ही कहलाती है, बस इसके अंदर क्या है, इसके लेग्स बड़े हो गए, इसकी शेडो बड़ी हो गई, तो इसे हम बोलते हैं लॉन्ग लेग्ड doji. तो ये सिंपली हमारा doji था और ये हो गया हमारा लॉन्ग लेग्ड doji, ठीक है।
Doji.
ये आपको समझ आ गए दो तरीके के doji कहां बनते हैं, कब बनते हैं, वो हम आपको बताएंगे। इंपॉर्टेंट क्या है कि चार्ट के टॉप या चार्ट के बॉटम पे हमें doji दिख जाए। अगर चार्ट के बॉटम पे doji दिख रहा है या चार्ट के टॉप पर doji दिख रहा है, इसका एक significance ज्यादा होता है और उसे ही हमें आइडेंटिफाई करना है। बट उसके बाद मार्केट किस डायरेक्शन में जाएगी ये भी समझना जरूरी है। okay, तो ये अभी हमने समझा doji.
Right sir. Right sir.
अब समझते हैं यहां पर जो लिखा हुआ है, and that is dragon fly doji and gravestone doji. अगर हम यहां पर देखते हैं ड्रैगन फ्लाई, तो आपने ड्रैगन फ्लाई देखी होगी उड़ते हुए, तो उसमें क्या होता है, उसकी बॉडी बहुत लंबी होती है, यहाँ पे बॉडी जरा सी है बट बॉडी मतलब उसका ओवरऑल जो लेंथ है वो काफी लंबी होती है, है ना।
Right. Right sir, right.
उसके जो पंख होते हैं कुछ ऊपर छोटे छोटे से होते हैं।
Right.
तो ये ड्रैगन फ्लाई स्ट्रक्चर है, इसलिए इसका नाम ड्रैगन फ्लाई doji दे दिया। इसके अंदर ऊपर आपको या तो शेडो मिलती ही नहीं है, मतलब जहां पे प्राइस ओपन हुआ वहीं क्लोज हो गया और बहुत नीचे तक गया, पर कभी-कभी आपको थोड़ा बहुत ऊपर शेडो मिल सकती है। तो थोड़ी बहुत अगर ऊपर मिलती है तो उसे हम ड्रैगन फ्लाई doji ही बोलेंगे, not to worry about it. And similarly gravestone doji क्या होता है? अब ग्रेव स्टोन का मतलब क्या होता है, मतलब आपने देखा ना कब्र के ऊपर जो पत्थर होता है, तो वो कब्र के ऊपर जो पत्थर होता है वो कुछ इस तरीके से जापानीज लोगों ने देखा कि वो कुछ इस तरीके से होता है, तो इसलिए उन्होंने इसका नाम ग्रेव स्टोन doji रख दिया।
Right sir, right.
और ये काम भी वैसे ही करता है। अगर ये चार्ट के टॉप पर आपको मिल जाए इस तरीके से बनता हुआ, तो ये ग्रेव स्टोन का ही काम करता है, कब्र ही है फिर वो, फिर वो, फिर वो मतलब प्राइस को कम से कम कब्र में बचा देगा, आपको तो हम बचा लेंगे क्योंकि आपने ग्रेव स्टोन doji को समझ लिया।
आपको खबरें बचा देगा।
बट अगर आपने इसका काम करने का तरीका समझ लिया then you will understand कि यार ये ग्रेव स्टोन doji है, will have to be cautious now.
Exactly. Exactly.
तो आपको candlesticks क्या करते हैं, candlesticks अब इंटरनेट पर क्या है, अगर ये हो गया तो ऐसा ही होगा, हैमर बन गया तो प्राइस ऊपर ही जाएगा।
Right sir.
Candlesticks आपको सिर्फ एक कॉशन देने की कोशिश करती है, एक सिग्नल देने की कोशिश करती है कि ऐसा हो सकता है, सतर्क हो जाओ।
Exactly. Exactly.
तो अगर आपको पहले से किसी चीज के होने की संभावना पता लग जाती है, मम्मी को बादल दिखते हैं ना तो कपड़े हटा लेती हैं, हो सकता है बारिश ना भी आए बट आएगी तो सारे गीले हो जाएंगे।
Right sir. Right sir. हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल सर। बिल्कुल।
तो इसी तरीके से अगर हमें एक कोई candlestick फॉर्मेशन दिख जाता है तो हमें पता लग जाता है कि यार हो सकता है प्राइस गिर जाए, चांसेस हैं उसके बहुत ज्यादा।
चांसेस हैं सर उसके।
ऑलराइट, तो अभी हमने यहाँ पर चार तरीके की candlestick patterns को, candlesticks को समझा है। patterns यही है, बस सिंगल candlestick pattern है, ये समझना है।
राइट राइट सर।
कैंडल से, सिंगल कैंडल से भी पैटर्न बनता है, दो कैंडल से भी पैटर्न बनता है, तीन कैंडल से भी पैटर्न बनता है।
तीन का भी बनता है।
तो अभी हम वो समझ रहे हैं कि भाई एक ही कैंडल को देख के क्या हम अनुमान लगा सकते हैं यहाँ से कुछ हो सकता है?
Right sir.
हाँ हो सकता है। And doji is very powerful, बहुत पावरफुल है। आइए समझते हैं चार्ट पर।
Sure sir. So sir just to summarise what you said कि हमने सर बात करी कि ओपन और क्लोज प्राइस doji में सेम होता है और इसी की वजह से उसमें बॉडी नहीं होती कोई।
राइट,
तो सर हमें ये तो समझ आ गया कि ओपन और क्लोज प्राइस उसका सेम है तभी उसमें बॉडी नहीं होती। तो सर मतलब अगर वो फॉर्म हो रही है तो किसी लेवल पे वो बताएगी बायर स्ट्रांग है, किसी लेवल पे वो बताएगी सेलर स्ट्रांग है। तो मतलब वो ये बताती है कि मार्केट को ही नहीं पता कि हमें मैं, मैं ऊपर जाऊँ या मैं नीचे जाऊँ, मतलब मार्केट में कहीं ना कहीं इनडिसीजन की सिनेरियो बन जाता है। तभी मैं हम देखते हैं कि जो उसमें बॉडी है वो नेग्लिजिबल होती है और जहाँ पे ओपन होती है वहीं क्लोज हो जाती है और जहाँ पे क्लोज होती है वहीं ओपन हो जाती है। मतलब इन जनरल बॉडी जीरो होती है। मतलब ये बता रही है कि मार्केट इनडिसीजन में है, ना अपसाइड का मोमेंटम आ सकता है ना डाउन साइड का मोमेंटम आ सकता है।
ये भी आपने बिल्कुल ठीक बोला। देखो तो आप यहाँ पे समराइज करते हो, आपने एक पॉइंट दिया, एक फियर की सिचुएशन हो सकती है, एक इनडिसीजन की सिचुएशन हो सकती है, एक मैंने बोला कि बायर और सेलर के बीच में फाइट है।
Right sir. Right.
इंपॉर्टेंट क्या है कि अगर आपको मल्टीपल डोजीज दिख रही है ना, अभी मैं आपको चार्ट पे भी दिखाऊंगा कि अगर आपको मल्टीपल डोजीज दिख रही है इसका भी मतलब ये होता है कि मार्केट में एक बड़ा मोमेंटम किसी भी साइड में एक्सपेक्टेड हो सकता है कि बार बार फाइट चल रही है बट कोई डिसीजन नहीं आ रहा, तो डिसीजन आने वाला है।
Right sir. Right. Right sir. एग्जैक्टली.
तो अगर डिसीजन आने वाला है तो उसे भी आप पकड़ सकते हो doji के माध्यम से। ओके, सो हम एक पहले सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं कि doji चार्ट पे कैसे दिखती है, ठीक है।
Done sir.
फिर हम रियल चार्ट पे चलेंगे निफ्टी बैंक निफ्टी के। तो एक एग्जांपल के लिए यहाँ पर अगर हम देखें तो प्राइस ऊपर जा रहा था, अब ये भी एक doji है, ठीक है, ये भी एक doji है बट ये कॉन्टिन्यूएशन में है, इसलिए हमने इसका एग्जाम्पल नहीं लिया।
Right sir.
अभी क्या होता है, प्राइस जाके थोड़ा ठहरता है और एक छोटा सा पुल बैक आता है।
Right sir.
पुल बैक मतलब प्राइस नीचे जा रहा है। अब चार्ट अगर हमें दिख रहा है कि नीचे जा रहा है, प्राइस नीचे जा रहा है, और यहाँ पर हमें क्या दिखती है, एक ड्रैगन फ्लाई doji.
Dragon fly doji.
तो अभी हमने ड्रैगन फ्लाई doji का एग्जाम्पल लेना था, मैंने आपको बताया ये भी एक doji है, ठीक है। तो यहाँ पर जब भी doji का हाई ब्रेक हो जाता है तो प्राइस के ऊपर जाने की संभावना होती है, जो कि प्राइस ऊपर गया अभी।
Right sir. Right.
यहाँ पर ये ड्रैगन फ्लाई doji है, अगर पुल बैक आया है या प्राइस नीचे गया है, डिप आई है और वहां पर हमें doji दिखता है और doji का हाई ब्रेक हो जाता है, तो हम doji के लो के नीचे का स्टॉप लॉस रखते हैं जनरली, एंड हम एक्सपेक्ट करते हैं कि यहाँ से प्राइस ऊपर जाएगा, और बिल्कुल वैसा हुआ भी।
Right sir. Right sir. Right sir.
तो ये एक एग्जाम्पल है कि भाई यहाँ पर कंफर्मेशन के बाद हम देखते हैं कि प्राइस ऊपर गया है।
Right sir.
सिमिलरली हम बात करते हैं एक और ड्रैगन फ्लाई doji की। अब यहाँ पर देखिए प्राइस गिर रहा था और हमें नीचे क्या दिखा, ड्रैगन फ्लाई doji.
Bottom bottom पे हमें
जैसे मैंने बोला था कि थोड़ी बहुत ऊपर शेडो हो सकती है, जब हमने इस वाले एग्जाम्पल में देखा था यहाँ पे शेडो नहीं थी, तो ये होती है परफेक्ट ड्रैगन फ्लाई।
हम्म। Right sir.
बट ऐसा जरूरी नहीं कि हर बार आपको यही वाली परफेक्ट ड्रैगन फ्लाई मिलेगी, आपको यहाँ पर इस तरीके से भी ड्रैगन फ्लाई doji मिल सकती है।
All right. Right sir.
और यहाँ से प्राइस गिरता है, आपको दिखता है हाई ब्रेक हुआ, इसके नीचे का SL and then the price goes up.
Right sir.
So यहाँ पर क्या हुआ, एक फाइट हुई and Who won, buyer जीत गया।
Right sir. Buyer जीत गए हमारे।
तो ये था ड्रैगन फ्लाई doji का एग्जाम्पल। इसी तरीके से ग्रेवस्टोन doji, प्राइस आपको दिख रहा है पीछे से चलता हुआ आ रहा था, बट यहाँ से गिरा, गिरने के बाद ऊपर बढ़ा and you found a gravestone doji.
Stone doji.
इसका लो ब्रेक होते ही यू कैन सी कि फॉल आ गया प्राइस में।
Hmm. Right sir.
इसके हाई का स्टॉप लॉस होता है जनरली जब लोग ट्रेड करते हैं इसे, इसके हाई का एसएल रखते हैं और यहाँ पर आप ट्रेंड को कंटिन्यू कर सकते हो, ट्रेंड को फॉलो करके अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके you can capture big moves.
Right sir. Right.
तो ग्रेवस्टोन doji ने एक हैवी सेल ऑफ करवाया, ये हमें एग्जाम्पल दिख रहा है, ठीक है। ये इसी तरीके से आपको और भी एग्जाम्पल दिख सकते हैं।
सर इसी में एक एड ऑन है सर, जैसे कि हमने अभी बात करी थी कि अभी सपोर्ट और रेजिस्टेंस की हमने बात नहीं करी doji में कि significance कैसे बढ़ जाती है हमारे doji candlestick की।
राइट राइट राइट।
तो सर इसमें हम देख पा रहे हैं कि एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सप्लाई जोन पे बनी है और सप्लाई जोन हमें पता होता है कि कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस का लेवल होता है हमारा।
सप्लाई कैसे फाइंड आउट हुई कि यहाँ पर प्राइस ने रिएक्ट किया, गिर गया, फिर वो ऊपर गया सिमिलर लेवल्स पर, फिर जाके रिएक्ट किया, फिर प्राइस ऊपर गया, फिर सिमिलर लेवल पर रिएक्ट किया और फिर ऊपर गया।
एग्जैक्टली
अब ये सिमिलर लेवल है, लेवल कभी एग्जैक्टली सेम नहीं होता, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
तो ये एक रेजिस्टेंस या सप्लाई जोन था और सप्लाई जोन पर जाके बनी तो फिर प्राइस का गिरना की प्रोबेबिलिटी और ज़्यादा थी।
क्योंकि सर बायर्स ने कोशिश ज़रूर करी थी बट सेलर्स इतने स्ट्रॉन्ग थे कि सेलर्स की पावर इतनी स्ट्रॉन्ग थी तो बार बार सेल ऑफ देखने को मिल रहा था।
राइट
तो सर कहीं ना कहीं जब ग्रेवस्टोन doji की फॉर्मेशन हुई आपके एक रेजिस्टेंस लेवल पे, तो हमें पता था कि जब ग्रेवस्टोन doji बनेगी और ऑलरेडी प्राइस वहां पे सस्टेन नहीं कर रहा था तो सेल ऑफ आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है।
हम्म हम्म
जैसे कि मैंने बात करी, हमारे चांसेस बढ़ जाते हैं ट्रेड में doji के बाद।
राइट सो अभी हम एक बार चलते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी के चार्ट।
Sure sir.
तो अभी हम आ गए निफ्टी के चार्ट पर और ये डेली टाइम फ्रेम। आप जिस भी टाइम फ्रेम पर ट्रेड करते हो आपको उस टाइम फ्रेम पर candlesticks को आइडेंटिफाई करना होता है। डेली टाइम फ्रेम पर आपको doji कई बार दिखेगी। अभी मैं आपको यहीं पर दिखाता हूँ, देखिए सामने एक हमें यहाँ पर doji जैसा कुछ दिख रहा है, ये doji दिख रही है हमें, यहाँ पर ये doji दिख रही है, ये doji दिख रही है।
राइट सर.
तो ये doji बहुत सारी हैं।
Right sir.
अब इन doji के ऊपर आप कैसे ट्रेड करते हो इसे हमें समझना और ज़रूरी हो जाता है। तो सबसे पहली बात तो आप ही ने बोली थी कि एक तो हमें थोड़ा सा ना सप्लाई डिमांड जोन्स को ना आइडेंटिफाई कर लेना चाहिए, ठीक है।
Right sir.
तो अगर मैं इस चार्ट को देखूं तो एक हमें मेजर सपोर्ट यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। हम यहाँ पर जाते हैं और सीधा एक हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट कर देते हैं, so that we get to know कि भाई ये एक ऐसा एरिया था जहाँ पे प्राइस ने पहले रिएक्ट किया हुआ है, ठीक है। और सिमिलरली हम यहाँ पर एक बार देखते हैं, बेसिकली हमें लास्ट को ज़्यादा थोड़ा तवज्जो देनी होती है, तो एक एरिया ये होगा मेरे लिए, एक एरिया ये होगा मेरे लिए, ठीक है।
Right sir.
अब यहाँ पर तो मैंने सामने लाइंस प्लॉट कर दी, बट बेसिकली अगर आप नए हो तो आपको हमेशा ना रेक्टेंगल फॉर्म करना चाहिए।
Right sir. Right sir.
अब रेक्टेंगल का फायदा क्या होगा, जब आप रेक्टेंगल बनाओगे ना, यू विल सी कि भाई एक ना पूरा आपने जोन बना दिया कि प्राइस थोड़ा बहुत ऊपर नीचे जा सकता है, that is okay.
Right sir.
Line में क्या होता है, हम ना लाइन का वेट करते हैं, एग्जैक्ट लाइन टच हो जाए, क्योंकि सपोर्ट रेजिस्टेंस हमेशा एक जोन होते हैं, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे रिएक्ट कर सकते हैं।
एग्जैक्टली. राइट, जहाँ पे विक्स हमें देखने को मिलती है सर.
हाँ जी, तो यहाँ पर मैंने बस देखा और यहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस प्लॉट कर दिया। बट प्रॉब्लम क्या है कि अगर आप रेक्टेंगल नहीं बनाओगे तो आप लाइन का वेट करते रह जाओगे, ठीक है।
एग्जैक्टली.
अब एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको यहाँ पे लाइन के वेट से मतलब क्या था। अगर हम यहाँ पर ये लाइन बनाते हैं, थोड़ा सा मैं इसे नीचे करूँ तो ये देखिए, ये मैं यहाँ पर बनाता एग्जैक्टली, तो यहाँ पर देखता कि प्राइस ने हल्का से यहाँ पे रिएक्ट किया, यहाँ पे आसपास रिएक्ट किया, यहाँ पर रिएक्ट किया, यहाँ पर रिएक्ट किया, तो ये लाइन बन जाती।
राइट.
अब जो आदमी से लाइन का वेट करेगा वो ये वाली जो हमारी ड्रैगन फ्लाई है इसे मिस कर जाएगा।
Right sir.
Doji देखिए चार्ट में बहुत सारी बनती हैं, बट अब क्या है कि एक जोन है, जरूरी नहीं है वो लाइन तक ही आएगा प्राइस।
Hmm. Right. राइट.
वो प्राइस आया, वो आपके डिमांड जोन तक आया, सपोर्ट तक आया, और फिर अगर उसका हाई ब्रेक हो गया, आप देखते हो कि एस एल इसके नीचे का और there was a big move, zone से भाग गया।
Zone से ही भाग गया सर वो।
तो अगर इस मूव को देखते हैं आप तो यहाँ पर देखेंगे तो ये कितने परसेंट का मूव है, ये देखिए परसेंटेज ये 2.61 2.61 percent you could have captured, ठीक है।
Point six one percent. Exactly.
और इसके अंदर रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो भी बहुत अच्छा बनता है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर ट्रेड लेते, आप कंफर्मेशन पे ट्रेड लेते, तो आपका जो एसएल था वो इस कैंडल के नीचे का था।
Right sir.
ओके, अब इसी तरीके से अब कई कोई आदमी कहेगा भाई ऐसा है कि यहाँ पर, अ, doji तो बहुत सारी बनी है, जैसे कि एक ये भी doji है, एक ये भी doji है, तो आपको देखना होता है doji का हाई ब्रेक हो, कंफर्मेशन आए, प्राइस ऊपर जाता है।
Right. Right. Right.
यहाँ पर doji का आपको दिख रहा है कि हाई जो ब्रेक हो रहा है, कैंडल जरूर ऊपर देख रही है, बट रेड कैंडल की क्लोजिंग नीचे होती है, तो थोड़ा सा आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा।
Right. Right sir.
बट यहाँ पर हमने एक स्पॉट किया एक वंडरफुल ड्रैगन फ्लाई doji को, तो doji आपको चार्ट पर बनती हुई दिखेंगी। अभी निफ्टी के चार्ट पर जैसे हमने बोला कि आपको यहाँ पर एक बहुत बढ़िया सी ड्रैगन फ्लाई doji दिखी है। इसी तरीके से चलिए चलते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट पर। अब बैंक निफ्टी पे ये मैं लाइन से हटा लेता हूँ, ये पहले कभी बनाई होंगी। तो अब आप यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर अगेन आपको एक doji दिखती है।
Right sir.
अभी रिसेंटली आपको यहाँ पर एक doji दिखती है, और देखिए यहाँ पर भी आपको एक doji दिख रही है।
Right sir.
सो, अब इन डोजीज की significance क्या क्या है इन्हें समझते हैं। सबसे पहले तो हम वही करेंगे अपना काम कि हम एक डिमांड और सप्लाई जोन को प्लॉट कर लेंगे। आप कैसे भी कर सकते हैं। तो अगर हम बिल्कुल, अ, पीछे चलें, आप सबसे पहले यहाँ पर बनाएंगे एक लाइन, एक लाइन आप यहाँ पर बनाएंगे, ठीक है, आप एक लाइन यहाँ पर बनाएंगे। अब आप देखेंगे, अ, इसके अलावा आप एक लाइन यहाँ पर भी बना सकते हैं, ठीक है। ये हमने मल्टीपल लाइंस बना दी। ये लाइंस बनाने से फायदा क्या है, यू कैन सी कि यहाँ से प्राइस ने रिएक्ट किया हुआ है। अब यहाँ पर हमें doji कहाँ कहाँ दिखती है, देखिए सबसे शानदार doji आपको एक यहाँ पर दिखती है। अगर आपने इस doji को आइडेंटिफाई किया होता तो मैं आपको बताता हूँ आपका क्या फायदा हुआ होता।
फ़ायदा हुआ था।
तो यहाँ पर आपने देखा प्राइस ऊपर जा रहा था and there was a doji at the top.
Right sir. At the top.
Doji का लो ब्रेक हुआ, आपको क्लोजिंग मिल गई नीचे की, ठीक है।
Right sir. Right.
जैसे ही आपको क्लोजिंग नीचे की मिल गई, आपने इसके ऊपर का एसएल रख लिया, और जो कि था 48,600 प्लस का लेवल, साढ़े छह सौ से ऊपर का लेवल है।
Right sir.
अब यहां पर आपने एसएल रखा एंड आपने यहाँ पे सेलिंग इनिशिएट की, प्राइस नीचे आता है, नीचे आता है, यहाँ पर फिर से एक doji बनती है, बट अभी आपका इनिशियल doji का S, एसएल हिट नहीं हुआ।
Right. Right. S L hit नहीं हुआ है।
And then you see a gap down, a sharp gap down, ठीक है।
Sharp selling.
और ये तब तक जाता है जो आपका पहले आपने सपोर्ट रेजिस्टेंस पहले से प्लॉट करे हुए थे, तो तकरीबन आपके उसी, मैंने आपको बोला था हमेशा जोन होता है, यहां पर जाके आपको अगेन एक ब्यूटीफुल candlestick pattern मिलता है which is a hammer, ठीक है।
Right sir. Right sir. Hammer.
हैमर कहां मिलता है ये इंपॉर्टेंट है।
Exactly, very important.
हैमर आपको सपोर्ट पे मिलता है एंड सपोर्ट से आप देखते हो प्राइस ऊपर जाता है।
Yes sir. Right sir.
इसका जब हाई ब्रेक हुआ प्राइस ऊपर जाता है। अब आप कहोगे यार यहां पर अगेन एक ड्रैगन फ्लाई doji है, ये ड्रैगन फ्लाई doji देखो कितनी कितनी खूबसूरत है, बट इस doji की इंपॉर्टेंस है या नहीं, पहले तो ये बताइए।
Exactly. Yes sir. सर हमारे एक तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पे बनी है ये।
हंड्रेड परसेंट डिमांड जोन पर बनी हुई है, क्योंकि पहले ये रेजिस्टेंस था, यहां से प्राइस ने जाके रिएक्ट किया, फिर प्राइस गया, फिर रिएक्ट किया, फिर इसे तोड़ दिया।
Exactly, एग्जैक्टली। फिर रिएक्ट किया। यस सर।
अब ये बन चुका है डिमांड जोन।
राइट।
प्राइस यहां पे आया था, भाग गया, आपका एस एल है जैसे इसके नीचे का, and you are again bullish और आपका टारगेट है ये।
भाग गया। Right. So sir just to add a point.
और, और पॉइंट ये है इंपॉर्टेंट, आज यहां पर हम ये वीडियो बना रहे हैं, अभी मुझे नहीं पता कितने दिन बाद ये वीडियो जाएगी, हो सकता है एस एल हिट हो जाए, बट हो सकता है टारगेट अचीव हो जाए।
अच्छा। राइट राइट
और अगर टारगेट अचीव होता है देन अभी क्या है, अभी इसका जैसे हमने बोला था रेड की क्लोजिंग जो है वो क्लोजिंग नीचे होती है, तो इस कैंडल का भी नेक्स्ट कैंडल में हाई जो है वो ब्रेक नहीं हुआ है, हाई ब्रेक होगा क्लोजिंग के साथ।
राइट
तो अभी हमें एक ऐसी कैंडल चाहिए जो इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग दे दे, मतलब फोर्टी सेवन थाउजेंड के ऊपर अगर हमें क्लोजिंग मिल जाती है then we can see कि भाई सीधा हजार पॉइंट का आपको ये तकरीबन हजार नहीं है, हजार नहीं है ये, ये सोलह सौ पॉइंट है।
right राइट right sir. एक gap filling trade, gap filling trade.
ये अगर इसके ऊपर का क्लोजिंग आएगी तो आपको तकरीबन पंद्रह सौ पॉइंट कैप्चर होते हैं, पंद्रह सौ पॉइंट बैंक निफ्टी में।
Right sir. राइट. Point.
और हम कोई प्रेडिक्शन नहीं कर रहे, हम एनालिसिस कर रहे हैं।
Right. एनालिसिस कर रहे हैं। राइट
एनालिसिस में दोनों चीजें हो सकती हैं, या तो इसका लो ब्रेक हो सकता है, गिर जाएगा, अगर ये गिरेगा तो ये नीचे नेक्स्ट डिमांड जोन तक जाएगा, वो भी आपके लिए बहुत बढ़िया है कि फिर वो फोर्टी फोर सेवन हंड्रेड का लेवल टच कर सकता है।
right sir. Right. राइट
और अगर ये ऊपर जाता है तो फोर्टी एट सिक्स हंड्रेड का लेवल आपको दिख सकता है।
राइट
तो अगर आप पंद्रह सौ पॉइंट की तेजी खेलना चाहते हैं बैंक निफ्टी में, तो इसके लिए आपको इंपॉर्टेंट candlestick patterns को समझना जरूरी है।
राइट.
अब देखिए, मैंने पांच मिनट का टाइम फ्रेम नहीं लिया, आप कुछ ऐड कर रहे थे, मैंने आपको रोक दिया था।
सर मतलब सर जैसे ये एक सपोर्ट जोन पे हमारी फॉर्म हुई है, तो सर कहीं ना कहीं बता रही है कि क्योंकि एक इंपॉर्टेंट डिमांड जोन है, तो सर ये बता रही है कि बायर्स बहुत ज़्यादा हमारे इस लेवल पे स्ट्रांग है।
राइट
और सर जैसे हमने ग्रेवस्टोन doji का एग्जांपल लिया था, ग्रेवस्टोन doji क्योंकि एक रेजिस्टेंस पे फॉर्म होती है, तो ऊपर से ही वो बताती है कि सेलर्स हमारे स्ट्रांग है।
जी, राइट,
तो sir just to ask a question sir, मतलब जो हमारी ड्रैगन फ्लाई doji होती है, neutral, long leg, gravestone doji जो होती है, क्या इनके कलर से भी फर्क पड़ता है?
कोई फर्क नहीं पड़ता, कलर से कोई फर्क नहीं पड़ता।
Okay
तो मुझे हंड्रेड परसेंट ये जो मेरा अभी तक एक्सपीरियंस रहा है इसमें मैंने देखा है कलर डजेंट मैटर। जैसे ये, ये इसके अंदर क्या है कि ग्रीन कलर है, बट इसने काम तो गिराने का किया है, और इसके अंदर तो रेड कलर है, इसने तो बढ़ाने का काम किया।
राइट सर. एग्जैक्टली. राइट.
और देखिए यहाँ पर हमसे ये वाली मिस हो गई थी, ये भी तो एक doji है, इसके ये लॉन्ग लेग नहीं है, ये ड्रैगन फ्लाई है, बट ये लॉन्ग लेग नहीं है, बट आप देखिए बनी कहाँ है,
Exactly. Yes sir. Yes sir. Important support zone.
इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन पर बनी हुई है। अभी पहले रेजिस्टेंस था तो ये रेजिस्टेंस पर बनी, बट इसका हाई ब्रेक हो गया और यहाँ पर क्लोजिंग आ गई है ऊपर की।
Right
तो अगर किसी ने पहले से ही ट्रेड इनिशिएट किया होगा तो उसका ट्रेड कहाँ पे इनिशिएट हो गया, ये उसका एसएल था।
right sir.
And sky is the limit <laughs> sky in the sense अभी वो इसी ट्रेड में they should be bullish कि भाई यहाँ पर इंपॉर्टेंट जोन पर आपको एक कैंडल uh, मिलती है एंड आप uh, थोड़ा सा एक मीडियम टर्म की तेज़ी खेल सकते हैं।
Yes sir, absolutely. Yes sir. राइट. एग्जैक्टली.
तो और छोटा सा एसएल है है ना?
यस सर, बहुत छोटा।
तो अगेन बट क्लोजिंग यहाँ पर हुई है तो ट्रेड तो इसके बाद ही इनिशिएट हुई है ना?
राइट. एग्जैक्टली.
बट अभी तक एसएल हिट नहीं हुआ, ठीक है? तो ये हमने अभी तक डेली टाइम फ्रेम पे डिस्कस किया था।
Right.
अगर हम आ जाएं पाँच मिनट पे, जो इंट्राडे के अंदर लोगों को बहुत प्रिय होता है कि भाई हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर काम करना चाहते हैं, हम पाँच मिनट देखते हैं, कोई तीन मिनट भी देखता है। अब जो हमने डेली पे लगाए होंगे ना, वो लाइनें यहाँ पे कहीं जाएंगी नहीं, वो लाइनें यहीं रहेंगी। अब इसके अंदर भी आप doji आइडेंटिफाई कर सकते हैं, वो कई जगह पे मिल सकती है doji, बट अब पाँच मिनट के अंदर उसकी उतनी significance नहीं है जितनी डेली की है।
डेली टाइम फ्रेम पे है।
तो मैं हमेशा कहता हूँ कि आप सीधा पाँच मिनट पे जंप मत करो, we will definitely come here. But सबसे पहले क्या करना चाहिए, अगर आप डेली देख रहे थे तो आप चार घंटे का चार्ट देखिए, एक घंटे का चार्ट देखिए। एक घंटे के अंदर भी ये बहुत अच्छी तरीके से आपको काम करती हुई दिखेंगी, आपको डोजीज मिल जाएंगी। जैसे कि एग्जाम्पल यहाँ पर आपको अगेन एक doji जैसी फॉर्मेशन दिख रही है, ठीक है।
Right sir.
तो आपको कैंडल्स मिल जाएंगी हर टाइम फ्रेम पर, बट बड़े टाइम फ्रेम पर उनकी significance ज़्यादा होती है। एक घंटे पे आपने देखा कुछ भी, आप जो भी सेटअप बना रहे हो, उसके बाद आप तीस मिनट पर आओ। अब यहाँ पर क्या है कि आप जैसे जैसे आप इंट्राडे के लिए पाँच मिनट और दस मिनट पंद्रह मिनट काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, हम अगेन पाँच मिनट पे आ जाते हैं।
Right sir.
अगर आपको पाँच मिनट पे दिखती है तो वो शॉर्टर ड्यूरेशन के लिए काम करेगी, और अगर आपको एक दिन पे दिखती है तो बड़े ड्यूरेशन पे काम करेगी।
Right sir. राइट.
कि भाई पंद्रह सौ पॉइंट कैप्चर करने हैं तो पंद्रह सौ पॉइंट पाँच मिनट के चार्ट के हिसाब से कैप्चर नहीं होंगे, टारगेट्स बड़े होते हैं, फिर एसएल भी बड़े होते हैं।
तभी सर टारगेट्स भी बड़े होते हैं उनके। एग्जैक्टली.
अब इंट्राडे के अंदर कौन सा दो सौ तीन सौ पॉइंट का एसएल लेगा, तो वो आपको ध्यान रखना जरूरी है।
कोई भी नहीं लेगा सर.
but इंट्राडे के अंदर लेट्स फाइंड आउट कि हमें कहीं doji मिली हो।
Right sir.
तो देखिए पाँच मिनट के अंदर ही हमें यहाँ पर एक शानदार ड्रैगन फ्लाई doji दिखती है।
Right sir.
अब पहली बात क्या है, ये जो लाइंस है ना, ये हमने यहाँ पे पाँच मिनट का टाइम फ्रेम देख के नहीं बनाई, ये हमने डेली टाइम फ्रेम देख के बनाई है।
राइट.
तो इन लाइंस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है।
Right.
तो अगर नीचे लाइन है तो वो कौन सा जोन हो गया, Support zone, demand zone.
Support zone.
तो डिमांड पर जाके आपको ड्रैगन फ्लाई मिल रही है, इसका हाई ब्रेक हो रहा है, then you can see कि यहाँ से हमारा मिनिमम टारगेट दूसरी लाइन है जो भी हमने बनाई थी।
Right. Right. राइट.
और अगर आप ट्रेल कर रहे हो तो आपने देखा कि आपको एक बहुत अच्छा सा टारगेट अचीव होता हुआ दिखता है, वो भी सिर्फ इंट्राडे के अंदर। अगर हम ज़्यादा बड़ी बात नहीं करें, हम सिर्फ इस लाइन तक की बात करें, और आपने इसके क्लोजिंग पे ट्रेड लिया होता तो आपने यहाँ पर देखें ये 126 पॉइंट्स कैप्चर करें इंट्राडे में, तो it is a good enough move.
Right. Right.
इसी तरीके से आपको डेली टाइम फ्रेम पर भी और इंट्राडे के लिए पाँच मिनट पे भी आपको डोजीज मिलती जाएंगी।
Right sir.
अब देखिए ये भी एक तरीके की doji ही है, प्राइस गिर रहा है, यहाँ पे doji बनी, कहाँ बनी एग्जैक्टली हमारे, तो इसीलिए ये जो सपोर्ट जोन आप प्लॉट कर रहे हो ये करो बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से।
Right. Important support zone. Right sir.
और उसके बाद यूसी जब आप इसके क्लोजिंग यहाँ पर आ गई, यूसी प्राइस काफ़ी ऊपर तक गया है।
Right sir.
आपको ये लगातार मिलती रहेंगी। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब ये इंपॉर्टेंट क्या है, प्राइस ने ना ब्रेकआउट दे दिया था, प्राइस ऊपर आ गया, तो ये हमारे लिए कौन सा जोन था, ये हमारे लिए एक सपोर्ट था।
Right sir. Right.
सपोर्ट तोड़ दिया बट नीचे वाले सपोर्ट तक पहुंचा नहीं। अब यहां पर देखिए ये doji तो बनी है बट ये कहीं ना कहीं इनसाइड कैंडल भी है।
Right. Right.
तो ये जो doji थी, इस doji में हमने क्या देखा कि यहाँ पर एक इनडिसीजन आया।
Right. Right sir.
जब इसका हाई ब्रेक होता है then you can see a sharp move. तो कभी-कभी क्या होता है कि लोग ना यहाँ पर अपने एस एल्स लगा के रखते हैं।
Right.
एस एल हंटिंग काफ़ी बार होती है, आपके सपोर्ट के नीचे प्राइस जाएगा, आपको निकलना भी पड़ेगा क्योंकि फिर बड़ा नुकसान हो सकता है।
Right sir. Right.
बट उसके बाद जब प्राइस ऊपर की तरफ मूवमेंट देता है तो वो एसएल खाने के बाद एक बड़ा अपसाइड मूव दे सकता है। तो इसीलिए हमारे लिए कभी-कभी doji को आइडेंटिफाई करना जरूरी हो जाता है। देखिए यहाँ पे अगेन एक पुल बैक आया, फिर doji मिली।
Right. Right.
अगर किसी ने यहाँ पे एंट्री छोड़ दी कोई बात नहीं, अगर उसने यहाँ पे अगेन क्या है ये इंपॉर्टेंट, तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, डिमांड जोन है।
Important support zone sir.
अब इस doji से क्या हुआ, यहाँ पे पुल बैक के बाद doji देखी हमने, कंफर्मेशन मिली हमें, और उसके बाद we see a sharp upside move, sharp buying, और उसके बाद ये बाइंग कंटिन्यू और कहाँ तक गई है।
Right. Sharp buying.
तो अब ऑब्वियसली कोई इतना बड़ा होल्ड नहीं कर पाएगा, बट ठीक है, doji किस तरीके से वर्क करती है ये लोगों को समझ आने लग गया होगा कहीं ना कहीं।
Right sir.
ओके, अब यहाँ पर बस आपके लिए एक बोनस है। जैसे आपने अभी doji को समझा, doji में क्या होता है, बॉडी नहीं होती।
Right sir.
अगर आप इस candlestick pattern को देखोगे जिसे हम बोलते हैं स्पिनिंग टॉप, ये भी doji जैसा ही है, पर इसमें बस थोड़ी सी बीच में बॉडी हो जाती है।
Right.
काम ये भी सेम करता है। अब अगर मैं आपको यहाँ पर इसे दिखाता हूँ, एक एग्जांपल ले लेते हैं, आ, ये देखिए, तो यहाँ पर क्या है, प्राइस ऊपर जा रहा था, पुल बैक आता है, एंड यहाँ पर what do you find, this is a spinning top.
Right sir. Spinning top.
Colour doesn't matter, जैसे यहाँ पे ग्रीन कलर का है बट ये बुलिश ही है क्योंकि ये नीचे बन रहा है, एंड इसके नीचे का लो अगर आप रखते हैं स्टॉप लॉस तो इसके हाई ब्रेक होने पे यूसी प्राइस ऊपर जाता है।
Right. Right sir. Stop loss. Right sir.
तो इसी तरीके से होता है हमारा बेरिश स्पिनिंग टॉप। इन दोनों के मैं आपको एग्जांपल्स देता हूँ। जैसे आप इस चार्ट पर देखते हो, प्राइस नीचे गिर रहा था, स्पिनिंग टॉप बना एंड फिर प्राइस ऊपर चला गया।
Right. Right sir.
एंड इसी तरीके से अगर स्पिनिंग टॉप आपका टॉप पर बन जाता है तो प्राइस ऊपर जा रहा था, स्पिनिंग टॉप बनता है एंड प्राइस नीचे आता है।
Right. Right.
तो ये स्पिनिंग टॉप और doji में ज्यादा फर्क नहीं है, सिर्फ बॉडी का फर्क है। तो अगर बॉडी आपको बड़ी भी दिखती है तो घबराने की जरूरत नहीं है, ये भी एक इंपॉर्टेंट candlestick pattern है। तो ये आपके लिए एक बोनस था। आई होप आपको आज doji का कॉन्सेप्ट एंड स्पिनिंग टॉप का कॉन्सेप्ट क्लियरली समझ आ गया होगा। इस वीडियो को आप मैक्सिमम लोगों के साथ शेयर कीजिएगा। अपना प्यार देने के लिए आप लाइक कर सकते हैं। आप इंडिया की कौन सी सिटी से इस वीडियो को देख रहे हैं, अपने नाम के साथ और शहर का नाम भी लिख सकते हैं। अगर आपके कोई सवाल है candlestick pattern से रिलेटेड, doji से रिलेटेड, स्पिनिंग टॉप से रिलेटेड, तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। आने वाली वीडियोस में हम उनका आंसर देने की कोशिश करेंगे। फाइनली, अगर आपके पास Demat Account नहीं है, आप Stock Market में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, आप फ्री में जाके अपना Demat Account खुलवा सकते हैं। इनफैक्ट अभी रेफर एंड अर्न का भी ऑफर चल रहा है, आप रेफर करके भी पैसे कमा सकते हैं। That can be your side income. तो उन ऑप्शंस को एक्सप्लोर करने के लिए आपको Demat Account का link description and pin comment में मिल जाएगा।
right.
इसके अलावा भी हमने आपके लिए कुछ चैनल्स लॉन्च करे हैं जिसमें आप फ्री में जाके Stock Market को सीख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो उन चैनल्स का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Do check out. So we will see you in the next video. Till that time, you go self made and जय हिंद।
जय हिंद।